C.M. भुपेश बगेल चुनाओ अपना जीत चुके हैं विधानसबा चुनाओ C.M. भुपेश बगेल की जीत हुई विजा बगेल का ये कहना था कि जब रिजल्ट आएंगे 3 दिसंबर तारीक आएगी तर हम देख लेंगे लेकिन उनके दावे धरे के तरहे रह गए C.M. भुपेश बगेल की जीत हुई है पाचिन की धानसबा सीट से पढ़ना और इस आत्विश्वास की वज़ा ये भी थी कि वो एक बार हरा चुके हैं लेकिन इस चुनाओ में 2023 की धानसबा चुनाओ में भुपेश बगेल जीत गए हैं और नारायंटपुर से BJP के के केदार कश्यप जीते हैं और मम्ता लांजेवार का रुक करेंगे हम हमारे साथ जुड़ गई मम्ता जी बिलकुल मम्ता जो सूरते हाल है अभी 36 गलका BJP को प्रचंद बहुमत मिलता हुआ नजर आ रहा है हाला कि कॉंग्रेस दफ्तर के बाहर आप नजर आती है शायद मुझे निराशा वहां पर होगी सन्नाठा पसरा हुआ गा बिलकुल देखिए सुबर जब हम यहाँ पर आये थे तो बहुत जादा रौनक दिखाई दे रही थी लेकिन उसके साथ ही अगर हम बात करें तो अब कॉंग्रेस दफ्तर में जो जितनी गहमा गहमी थी वो गहमा गहमी जो है वो कम हो गई है और बीच में तो यह माना जा रहा था कि नतीजे बदल सकते हैं लेकिन अब अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि कार्करता जो है वो किस तरह से चिntिद नजार आरे है और आपको आपको देखेंगे गरूप गूरूप में आपको दिखाई देंगे अलग अलगर ज़रूर था कि कुछ बैजित पोल जो है उसमें ये बताया गया था कि काटे की टकर है लेकिन इस तरह के नतीजे आएंगे इसकी उम्मीद किसी नहीं कि थी तमाम वो बड़े चेहरे मैं बड़ा और अपने कैमरा पसे से कहूंगी आपको वो दिखाए जो पोस्टर लगा हु उपेश पर भरोसा नारा था और उसके बाद भरोसा पर करार फिरसे कॉंगरेस सरकार इस नारे के साथ जो है वो ये मैसेज देने की कोशिश की गई कि कॉलेक्टिवली जो है वो कॉंगरेस लड़ रही है लेकिन ये चारो चेहरे जो है चाहे वो पी-सीसी कहाँ दीपक बै तो ये Congress के लिए बड़ा शौकिंग है कि Core Committee के, Core Group के तमाम जो नेता है वो हार गए है चुनाओ एक तरह से और Congress ये समझ ही नहीं पा रही है, कहीं उनको लगा था कि चलिए पार्टी के नाम पर अगर नाराजगी है तो प्रत्यासी के नाम पर वोट मिल जाएंगे लेकिन ये तमाम जो कयास है वो धरे के धरे रहे गए, कर्ज माफी का जो बड़ा वादा Congress ने किया था, ये लगा था कि ये जो है वो मैजिक नंबर तक पहुचाएगा, लेकिन ये कर्ज माफी का जो वादा है वो उसका जादू नहीं चलता हुआ दिखाई दिया, यूथ सियासत का यहीं केल है, कोई पास है तो कोई फेल है, कहीं जशने का माहौल है, कहीं सन्नाटा पसरा हुआ है, Congress के लिए बहुत बड़ी बात यह हो गई, बहुत बड़ा नुकसान ही हो गया है कि उसके दिगज ही कई, कई दिगज पीछे चल रहे हैं, अभी भी कई दिगज ह हार रहे हैं, ममता, बिल्कुल देखिए, अब वाकई Congress के लिए यह बहुत बड़ी एक शौकिंग बात है, दूसरी तरह पकर बात करें, जब एग्जिक पोल आ रहे थे, तो Congress का कहना था कि तमाम एग्जिक पोल से हम आगे जाएंगे, मुखिमंती पुपेश बगेल का भी पीरु किये, 56 जो एग्जिक पोल में जो सबसे जादा दिखाये थे, नम्बर दिखाये थे, हम उससे कहीं बहुत आए जाएंगे, आपके पास मंता की बात पर जो बड़े चहरे मंता दिखाये, पोस्टर पर बरोस्तर नाय रखने की बात हो रही थी, लेकिन वो बड़े च एग्जिट पोल से लेकर एग्जाक्ट पोल की तस्वीर कॉंग्रेस के हाख में नहीं आई है, लेकिन 36 गड़ को लेकर ये कहा जा रहा था कि भले ही, बिजेपी पर बड़े चाहिए, लाइन आडर के नाम पर जो कांग्रेसी करन करके रखेते राजधानी में उससे मुक्त दिलाना, तमारा इस परष्ट मते कानून का भए होना चाहिए, जो गलत काम करते हैं उनका सिकंजा होना चाहिए, और इसलिए इस 36 गड़ की जनता ने भए मुक् किया, कि इस सरकार ने ने आयाम घटिती के बश्टा चाहर की, और इसलिए आदे लोग जेल में, आदे लोग बेल में, और आदे लोग इंतिजार में, आप प्रात्मिक ताए क्या रहेंगी अब तो सत्ता पे रहेंगे आप लोग, अच्छा बाता वराण में सहर का विकास ह के काम करें, यही सोच को आगे बढाना है.